Hello my law aspirants, कैसे हैं आप सब लोग। और सपना अगर देख रहे हो एक एन एल यू में जाने का, तो अभी आप सोच रहे होंगे कि पढ़ाई हम कैसे करें। और अभी हम क्लास ट्वेल्थ में आए हैं, जर्नी थोड़ी लंबी है और इस जर्नी में आपके पास है क्या क्या चीज़ें, क्या क्या वो ऐसी सोर्सेज हैं जहाँ से आप अपनी पढ़ाई करके इस पेपर को क्लियर करके पहुँच सकते हो अपने पसंदीदा कॉलेज में। तो आज आपको सिर्फ यही बताने आया हूँ। इस इन्फॉर्मेशन के लिए आपका थोड़ा सा समय चाहूँगा चाहूँगा कि सिर्फ आप मुझे सुन लें कि यहाँ पर क्या और वो कौन सी बुक्स हैं या कौन सी सोर्स मटेरियल है जो आप ले सकते हैं जिससे आपको हो सकता है बहुत फ़ायदा। अब एक क्लैट का जो एस्पिरेंट होता है वो बाकी सारे एस्पिरेंट से अलग क्यों होता है? वो अलग इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर एक सिलेबस के नाम पर आपको एक कॉन्क्रीट चीज़ कुछ नहीं मिलती, आपको एक you know एक प्रैक्टिकल एनालिसिस या फिर एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन वाला चीज़ें बोली जाती है कि आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आएगा, आपको क्रिटिकल रीजनिंग आएगा या पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे। तो अब बच्चे सोच में पड़ जाते हैं कि इसकी प्रिपरेशन हम कहाँ से करें या कहाँ से हमें इस टाइप के क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो हमारे को इसमें हेल्प कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही बताने आए हैं आपको कि आप इस पेपर को पहले तो ये करिए, समझ लीजिए कि आपको इस पेपर में आता क्या है, किस तरीके से आता है, सो that आप अपनी प्रिपरेशन एक अच्छे तरीके से कर सकें and you can keep your best foot forward. तो अगर हम आगे चलते हैं तो सबसे पहले आपको सेक्शन पता होने चाहिए। और अगर आप इस बच्चे की तरह यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि सेक्शंस फिर से बता रहे हैं यार, सेक्शन तो मुझे पता है यार, सेक्शन में कौन सी बड़ी बात है, लेकिन सेक्शन में जानना ज़रूरी क्यों है कि आपके पास आता है इंग्लिश लैंग्वेज, आपके पास आता है क्रिटिकल रीजनिंग, आपके पास आता है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, लीगल एप्टीट्यूड और जनरल नॉलेज। ये आपके पास पांच सेक्शन आते हैं। अब ये सेक्शन में से अब ऐसा कौन सा सेक्शन है जो आपने ऑलरेडी पहले से ही एटलीस्ट उससे फेमिलियर हो, और वो फेमिलियरिटी आपकी सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से होगी, अगर वो भी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आपने क्लास टेंथ में नहीं छोड़ दिया होगा तो। तो इंग्लिश में भी अगर आपको एटलीस्ट इतना तो पता है कि एक अनसीन पैसेज आता है, लेकिन उसके अलावा अगर आप बाकी सारी चीज़ें देखें तो यहाँ पर नाम है और उसके और टॉप पे आपको ये बोल दिया जाता है कि इनमें आपके पास पैसेज बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। और फिर हम बच्चे सोच में पड़ जाते हैं कि इसमें पैसेज बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो इसकी हम प्रिपरेशन करें कहाँ से और कैसे हम आगे बढ़ें। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ समझना ज़रूरी है कि ये पेपर जो क्योंकि एक प्रोसेस ओरिएंटेड पेपर है जहाँ पर आपको हर एक दिन कुछ ना कुछ ऐसा करना होगा जो आपको हेल्प करेगा इस पेपर को क्लियर करने के लिए, तो उसके लिए आपको हर एक दिन कुछ ना कुछ ऐसा पढ़ना पड़ेगा या इस सोर्स से पढ़ना पड़ेगा जो आपको इस पेपर के और पास ले जाए और ले जाए आपके उस एन एल यू के जहाँ पर आप जाना चाहते हो। तो अगर हम चलें तो फर्स्ट पहले आता है इंग्लिश, और इंग्लिश में आपसे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, इंटरप्रिटेशन, वोकैबुलरी और आपसे ग्रामर पूछा जाता है। तो अगर आपको ये सारी की सारी चीज़ें करनी है तो इसमें आप सबसे पहला चीज़ जो कर सकते हैं कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के लिए आपके पास एक बुक आती है जिसको हम बोलते हैं अरुण शर्मा एंड मीनाक्षी उपाध्याय। ये आप यहाँ से डेफिनेटली इसको करें, इसमें से आपको काफ़ी सारे पैसेजेस मिल जाते हैं। और अगर आप बिल्कुल अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो आपके लिए एक बुक आती है जिसको हम बोलते हैं प्रोफिशिएंसी इन रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ से इंटरप्रिटेशन के लिए आपको न्यूज़पेपर हर दिन पढ़ना ज़रूरी है और न्यूज़पेपर से आपके आगे करंट अफेयर्स के सेक्शन में भी काफ़ी फ़ायदा आपको मिल जाता है। वोकैबुलरी के लिए आप वर्ड पावर मेड ईजी ये बुक आप ले सकते हैं। This will really help you out and this will also prepare you for vocabulary, because अगर आपकी वोकैबुलरी अच्छी है बच्चों तो आपको कहीं ना कहीं एक अपर एज मिल जाता है in terms of comprehending that particular passage. और ग्रामर के लिए आप रेनन मार्टिन का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि रेनन मार्टिन से ग्रामर करने के बाद ओलेट्स जितने भी हैं अदर लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन, उनमें आपको बहुत हेल्प यहाँ पर मिल जाएगी। तो ये आपके सामने किताबें आपको मिल जाती हैं। तो इसमें आपको process requires accuracy more than speed, skimming, scamming, ये सब चीज़ें आपको प्रैक्टिस से मिलती हैं। और उसमें आपको ये किताबें हैं जो मैं आपको रेफर कर रहा हूँ जो आप ले सकते हैं, that is how to prepare for verbal ability and reading comprehension and high school English grammar and composition by Wren and Martin. इसके अलावा वर्ड पावर मेड ईजी आप रेफर कर सकते हैं, या फिर objective English by S P Bakshi, ये भी आप ले सकते हैं। That will really help you out in these preparation. अगला जो आपके पास आता है that is critical thinking, जिसको हम बोलते हैं क्रिटिकल रीजनिंग। तो सबसे पहली चीज जो क्रिटिकल रीजनिंग में आपको पता होनी चाहिए वो ये है कि ये दो बुक्स तो आपके सामने ही हैं, लेकिन उसके अलावा एक जीमैट क्लब करके आपके पास एक साइट है जहां पर आप जाके वहां से बहुत सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। This will really help you out. उसके अलावा a modern approach to verbal and non verbal reasoning, A P Bhardwaj की बुक आती है, वो भी आप देख सकते हैं। आर एस अग्रवाल की बुक आपके सामने है ही। जीमैट का फोकस एडिशन, यहाँ से अगर आप क्रिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस जी भर के प्रैक्टिस कर सकते हैं जो आपको हेल्प करेंगे इस सेक्शन को एस करने में। इसमें आपके पास questions like strengthening the argument, weakening the argument, ये सारे क्वेश्चंस आते हैं, या फिर बेस्ट uh, सपोर्टिंग, या फिर आपका कंक्लूजन, अजम्पशन के क्वेश्चन आ जाते हैं। वो सब चीज़ें आपसे यहाँ पर पूछी जाती हैं। That will be really helpful and beneficial for you.
फिर आता है लीगल रीजनिंग, जिसमें आप ये बुक है Universal Guide to CLAT and L L B, important judgments की बुक है, ये आप कर सकते हैं। अब जहां तक अगर आप थोड़ा सा एनालिसिस करें क्लैट के पेपर का दो हज़ार बीस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक के पेपर में, तो आपको पा, पाओगे कि ऐसे कौन कौन से टॉपिक्स हैं जहां पर से रेगुलर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं लॉ में। तो अगर आप वहां से अपनी प्रैक्टिस करते हो, प्लस अगर आप ऐसे लॉज जिसके ऊपर थ्रू आउट the year कुछ बात हुई है या कुछ मेजर चेंजेस और अमेंडमेंट्स हुए हैं, वहां पर उस लॉ के ऊपर डेफिनेटली आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। जैसे हमने देखा था सरोगेसी, ट्रिपल तलाक, इनके ऊपर क्वेश्चंस आए थे, तो ये आपको न्यूज़पेपर से भी मिल जाते हैं। अगर आप लीगल मैक्सिम्स या लैंडमार्क जजमेंट्स करते हैं, वहां से भी बहुत सारे क्वेश्चंस आपके पास पूछने लग जाते हैं। उसके अलावा आप टॉर्ट से, कॉन्ट्रैक्ट से, आ, हिंदू आपका जो लॉ है उसमें से आपके पास काफ़ी क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं, जहां पर आप अगर इनकी प्रैक्टिस करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा इससे हो जाता है। उसके बाद आपके पास आता है मैथमेटिक्स। ये एक ऐसा टॉपिक है या सब्जेक्ट है या सेक्शन है जिसको बच्चे बहुत ज़्यादा निगलेक्ट कर देते हैं कई बार, क्योंकि ये थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है उन्हें या उनको आता नहीं है। लेकिन इस साल जब हमने देखा कि बारह क्वेश्चंस आपके पास इतने ईजी आए कि आप उन्हें आराम से कर सकते थे, तो मेरे ख्याल से आपको मैथ्स को बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए। इसके लिए आप रेशियो, प्रोपोर्शन, परसेंटेजेस, एवरेजेस ऐसे वाले जो चैप्टर्स हैं इनको ज़रूर करें, क्योंकि डेटा इंटरप्रिटेशन में मैक्सिमम क्वेश्चन यहीं से आते हैं, परसेंटेजेस, रेशियो, प्रोपोर्शन और आपके एवरेजेस से। उसके लिए आप ये book quantitative aptitude R S Agarwal की बुक आती है, के कुंदन की डेटा इंटरप्रिटेशन आती है एंड क्विकर मैथ की ये बुक को रेफर कर सकते हैं। एक बात मैं आपको ज़रूर बता दूं कि अगर आप इनमें से कोई बुक को रेफर करते हैं, then you stick to that particular source, do not run after many books. आप एक बुक को दस बार करिए इंस्टेड ऑफ दस बुक्स को एक बार करने के, तो आपको ज़्यादा फायदा हो जाएगा और आपको काफ़ी एक एक्यूरेसी भी मिलेगी आने वाले दिनों में अपने पेपर में। उसके अलावा मॉक टेस्ट लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मॉक टेस्ट आपको एक प्रैक्टिस देगा, प्लस आपको एक अंडरस्टैंडिंग देता है इन सारे एग्जाम्स के बारे में। तो आपको ये नहीं सोचना है कि पहले मैं ये ख़त्म करूंगा फिर जाके मॉक टेस्ट लेना है, क्योंकि यहाँ पर कोई सिलेबस नहीं है। तो इसलिए आपको फर्स्ट डे से ही आ, या प्रिपरेशन के दस दिनों के अंदर से ही मॉक टेस्ट देना शुरू कर देना चाहिए। इनफैक्ट आपकी प्रिपरेशन स्टार्ट ही होनी चाहिए एक डायग्नोस्टिक क्लैट से, जिससे आपको पता चले कि आप अभी कहाँ स्टैंड करते हैं। और वहीं उसके बाद जब आपका एंड में करंट अफेयर्स बच जाता है तो करंट अफेयर्स में आप जाके देखिए और करंट अफेयर्स के लिए न्यूज़पेपर्स पढ़िए, और आप करंट अफेयर्स के लिए जो मैगजीन्स हैं वो हमारी ऐप से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा ये सारी की सारी बुक्स और सारी की सारी जो मैंने अभी आपको सोर्सेज बताई, उन सोर्सेज के साथ आपके पास एक सोर्स है और वो सोर्स है CLAT and other law entrance examination Adda twenty four seven की खुद की इन हाउस बुक। इस बुक में आपको मिलते हैं साढ़े आठ सौ से ज़्यादा पैसेजेस जो आपको पूरे लेटेस्ट पैटर्न के साथ मिलते हैं और प्लस आपको मिलते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी, जहां पर आपको सोल्यूशन के साथ दिए जाते हैं। अगर आप ये बुक को परचेज करते हैं तो आपको डेफिनेटली फ़ायदा होता है और उस बुक से आपको मिलेगी ढेरों क्वेश्चंस के साथ बेहतरीन प्रैक्टिस। जब आप वो प्रैक्टिस करते हैं तो आप धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि आपका मॉक्स में भी जो स्कोर है वो काफ़ी इन्हांस हो रहा है। तो ये चीज़ ध्यान रखें और ये सारी सोर्सेज अगर आप करते हैं तो आप बन सकते हैं आ, इस क्लैट के महारथी और कर सकते हैं अपना सपना जो हम दोनों ने देखा है साथ में, और वो है एन एल यू का सपना अब होगा अपना। तो करिए मेरे साथ ये प्रिपरेशन और लीजिए ये प्रतिज्ञा कि हम लोग करेंगे पेपर को क्लियर और बनेंगे एक विजनरी और पहुंचेंगे एक अच्छे से एन एल यू में और फिर देश की करेंगे सेवा। राइट। सो इसी के साथ मैं आपको करता हूँ जय हिंद जय भारत के साथ आपको देता हूँ मैं यहाँ पर आ, एक ये बात कि आप जाके फटाफट से कीजिए इसको आ, बुक्स को और ये सोर्सेज से करिए अपनी प्रिपरेशन को एक next level preparation. Take care, bye bye.